हालो बच्चो मैं सभी का सवगत करता हूँ फिजिस ग्यान मकेश नाइक चैनल पर यहाँ पर आप लोगों की लिए मैं इलेक्टोनिक्स स्टार्ट करने जा रहा हूँ तो इलेक्टोनिक्स में क्या सिलाबस होता है कौन से चाप्टर करना से हम लोग आउटप नंबर्स ले सक बच्चो एक बात बता हूँ आपको कि इलेक्टोनिक्स में हंड्रेड परसेंट आउटप नंबर आने के चांसे होता है हंड्रेड परसेंट आ सकते बच्चो और वह भी मैक्जिमम बच्चो को आ सकते कुछ नहीं आप लगों को मैं जितना बोलूंगा उतना पढ़ा ही करन पड़ेगा और पूरे चाप्टर करने की भी जरूत नहीं है और फरे बच्चो इस सब्च्च में मतलब साथ चाप्टर से उसमें से चारपा चाप्टर करो और आप अपने आउटप नंबर मिला सकते बच्चो तो चलो हम लोग इस सिलाबस के उपर डिसकेशन करने जा रहा है कि electronics 2 इसमें आपको total 7 chapters है कोईसे chapter में से कितने सवाल आते हैं कितने numbers होते हैं चाप्टर को percentage में देखेंगे बाद में कितने numbers को questions हते हैं और बच्चो एक सबसे बहुत बढ़िया बात है कि हार questions को options होते हैं मतलब 2 questions बोलते हैं 3 questions देता हैं कुछ सवाल तो ऐसे होते हैं कि दो सवाले एक सवाल सवाल करना एक छोड़ देना है मतलब बहुत बढ़ी आउपर है बच्चो यहां पे नियरा बोटली आपको 60-70 percentage 60 percentage बुलूंगा मैं आप लोगों को paper सवाल करना पड़ता है जितने दिये वाली इतने questions से अगर सोचा जाए तो क्यूंकि 2 questions में से 1 सवाल करना है तो 50 percentage हो गया बच्चो तीन सवाल में से आप लोगों को 2 सवाल सवाल करना है मतलब बच्चो 33 percentage आपको drop हो गया सिलाबस सोचा जाए तो आपको 60-70 percentage सिलाबस करने से हम लोग 50 out of 50 numbers ले सकते हो सबसे पहले बच्चो आपको मैं बताना चाहता हूं कि आपको electronics 1 and electronics 2 ऐसे और electronic 2 बच्चो आपका 50 यह होगे बच्चो 100 marks आपको बच्चो यहाँ पर practically प्राक्टिकल में वैसे इसके 50-50 होते हैं मेरे खाल से maximum college वाले बच्चो अगर आप लोग सही में अच्छा performance हो अच्छे college attempt करते हो या अच्छे आप लोग practical में performance है project अच्छे करते हो तो 100% बच् बच्चो यह मैं इतना बूलूंगा electronic 2 में तो 100% बच्चो 50 आउट आप 50 नमबर लेनी कि में आपको इतने content दूंगा इसमें भी दूंदूंगा लेकिन इसमें थोड़ा theoretically लिखना पड़ता है इसमें थोड़ा logically बच्चो और logically हम लोगों को 2-3-3 line में सवाल देते हो तो भी numbers आते हैं तो यह 200 मार का सिलाब से बच्चो आपको practical के 100 आउट आप सो एक बाद धन में रखना है बच्चो हम लोगों के लिए passing जो है वो 17 नमबर के लिए 200 मार टोटल electronics जो subject है बच्चो आपका वो 200 मार का है और passing है बच्चो आपको only 70 मार फिर आपको यहां पे practical में 100 में स 100 है और electronics के paper E1 और E2 में अगर 00 number आए तो भी pass हो सकते इतना अच्छा subject है बच्चो कि practical में ही pass होकते लेकिन present रहना बहुत जरूरी है अब बोलेंगे सर हम absent रहते दोनों theoretical paper में क्या pass होंगे नहीं absent ही लगेगी बच्चो इसके लिए आपको खाली exam attempt करना पड़ेगी तो भी आप लोग pass हो सकते हो कितना बड़े या offer बच्चो without लिखे हुए खाली आपका खुद का number लिखो कुछ ही नहीं लिखना है घर पे वापिस आना है practical में आगर आपको 100 में से 70 मार्ग भी रहे तो भी pass होते practical plus theory passing है बहुत सरे बच्चो को confusion होता है कि सर इसमें 25 percentage लगते है क्य अलग अलग passing है क्या नहीं passing practical plus theory passing है I will repeat practical plus theory passing criteria है electronics में मतलब electronics में कोई भी बच्चा फेल नहीं होता है practical देना पड़ेगा उसको practical में 70 number होते ही होते मेरे खाल से कोई भी college ऐसा किसी बच्चे का loss नहीं करना चाहता है तो 70 numbers तो देते ही देते है तो आप लोग without कोई भी preparation करते हुए भी pass हो सकते हैं क्या बच्चो अपने pass होने के लिए subject लिए इस subject का हम लोग use करते है percentage बढ़ाने के लिए और कुछ knowledge gain करन आता हूं मैं जैसे chapter upload करूंगा वैसे आप लोग खाली follow करना है मैं hundred percent guarantee देऊगा बच्चो इस paper में आपको 50 के 50 number मिलने चाहिए ये मेरी कोशी जारी रहेगी क्या आप तयार है बच्चो तो सबसे पहले अगर तयार हूं तो मुझे comment box में comment लिखना है कि हां sir हम तयार है आप अपना syllabus continue करें बच्चो मैं बहुत जबर्दस content दूंगा concept दूंगा वो concept आपके बच्चो एक इन दिलाता हूं दो घंटे या हपते में एक बार भी electronics खोल के बठोगे तो भी मैं 50 और 50 electronics 2 और electronics 1 मतलब दो से के 200 numbers ला सकता हूं ये मेरी कोशी जारी रहेगे अगर मेरा साथ द अबना नम का chapter से 15 percentage मतलब बच्चो इसमें एक तो साथ या साथ मार्क और आट मार्क के questions आते हैं बच्चो एक्चल में सोचा जाए ना सही में उसमें से 10-12 मार्क के questions आते हैं with options की बात कर रहो मैं ये compulsory बच्चो साथ मार्क ये percentage है आपको 50 percentage करना है टोटल देखो 15 यहां प बच्चो 80 और ये 100 तो आपको हब करना है तो ये मार्क हब करना है जो percentage इसके हब करना है ये compulsory होगे बच्चो compulsory मार्क है 7-8 यहां पे 10-12 मार्क के questions आते है 10-12 मार्क के questions आते बच्चो समझ लो ठीक है उसके बाद में बच्चो ये chapter इतना easy है बच्चपन में जैसे खिलते है addition subtraction करना पड़ती है क्या बोलना आपको multiplication, division इतना simple सा chapter से बच्चो अगर जीन बच्चो का addition, subtraction, multiplication, division आता है मेरे खाल से ये सभी बच्चे chapter कर सकते है इतना simple सा chapter से बच्चो मैं एकिन दिलाता हूँ उसके आपके 12 मार्क मैं कमपल सरी सबके पक्का कर दूँगा वो भी मेरे पास बहुत बढ़िया बढ़िया trick से उ YouTube पे भी दिया वाला है बच्चो लेकिन मेरे पास इच चाप्टर के लिए बहुत बढ़िया और बहुती quick second में आप लोग कोई questions को उठा के solve कर सकते हो, ऐसी tricks मेरे पास है, साथ में बच्चो आपके पास logic gate है, logic gate हम लोग semiconductor जो chapter पढ़ते हैं बच्चो सेमी कंड़क्टर में logic gate already पढ़ते हैं हम लोग, बच्चो बेसिक है, थोड़ा सा उसका advanced version इसमें है, तो ये भी आपकी जो दीवाले 7 और 8 मार्क के जो questions है, इसको भी हम लोग अच्छी तरसे बना सकते हैं, इसमें भी बच्चो near aboutly 10-12 मार्क के questions आते हैं, और मैं questions आते हैं, इसलिए मैं fix नहीं बता रहा आपको, बच्चो सोचा जाए, तो 20-25 मार्क यहीं cover कर सकते हैं, दो चाप्टर में बच्चो 20 या 25 मार्क के नियर aboutly cover कर सकते हो, और इतनी easy way से, एक बात बूलो बच्चो, अगर जो बच्चा सही genius है, वो एक दिन में 25 मार्क cover कर सकता है, एक दिन में दोनों भी, यह चाप्टर, यह चाप्टर, दोनों बच्चो 20 या 25 मार्क यह दिन में cover कर सकता है, इलेक्टोनिस के बगवान, वन फोर्थ, मतलब टोटल सोचा जाए, तो 50 परसेंडेज बोलूंगा मैं, और पूरा even e2 पकडूंगा, तो 125 परसेंडेज, नहीं, स्वारी, 25 परसेंडेज बोलूंगा, वन फोर्थ, सिलेबस, मतलब जो बच्चा आप इतना easy, logic, इतना easy बच्चो, आप सोचो को भी नहीं, यह दोनों चाप्टर easy way से करो, sure and short बच्चो आपको 25 मार्क में cover कर सकता हूं, 20 या 25 मार्क यह रावाओ, चलो, logic families and IC specification, 10 इस चाप्टर का अब लोग रिने drop आप भी किया, तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, यह आपको 5 number, 5 questions आने वाले compulsory में, multiplexer, demultiplexer, encoder and decoder, बच्चो बहुत chapter easy, यह भी, actual मैं सोचा जाए तो बहुत है, लेकिन जिन बच्चो को छोड़ना है, तो थोड़ा छोड़ सकते, इसको, कोई tension है बच्चो, दोनों chapter छो होगे, तो out of, flip-flop counter register, flip-flop होते बच्चो, क्या होते मैं बात करूँगा, अभी फिलाल में आपको knowledge नहीं होगी, इसमें आपको 20% मतलब 10 mark के question compensatory आएंगे, ठीक है, यह रबोटली 15 mark के और में आ सकते, ठीक है, AD to DA converter, analog to digital, आपने अगर, computer का basic fundamental, अगर कोई course किया हो, CET, CET, की जो course होता है, उसमें analog to digital, digital to analog, कैसे किया जाता है, क्या किया जाता है बच्चो, इसमें 6 marks, to near about 9 to 10 marks होते बच्चो, और computer fundamental, बहुत easy बच्चो, hard disk इसको कहते है, रैम का होती है, जैसे कि हम हमरे phone में भी, मेरे खाल से बच्चो, आज कल के जितने advanced बच्चे हैं, यह सभी ब लोगों को पढ़ना है, बस, क्या जानते हैं, कि इसमें hard disk क्या होती है, रैम क्या होती है, रोम क्या होती है, read only assess memory क्या होती है, simple, इतने simple content है बच्चो, आप लोग सोचोगी भी नहीं, तो मेरे खाल से बच्चो, इसमें भी आपको 4 questions तो compulsory आने वाले है, साथ में बच्चो इसमें 6 questions, consider किया जाय, तो 5 chapter करने से, आपके 50 out of 50 number मैं fix कर दूँगा, बच्चो, हाँ, मैं पढ़ाने वाला तो पूरे, साथ के साथ chapter पढ़ाने वाला हूँ, लेकिन, जिन बच्चो को, सही में, ये chapter तो इतने easy है कि, आप consider भी नहीं कर सकते, बच्चो, electronic subject, आपको actual में ए computer like subject है, computer के related है, मतलब computer science थोड़ा दरा सा अलग आता है, लेकिन दो भी computer को basic देता है बच्चो, ये chapters, computer fundamental, जो basic चीज़े होती है, जो हम लोग हमेशा पढ़ते रहते, AD2DA, ये दो chapter, उसके बाद में number system, ये तो physics में chapter अल्ड़ी कवर होने वाला है, करने वाले भी है, इसको थ put down करे, कौन से chapter कितने numbers को आने वाला है, ये fix percentage wise आपको दिये वाला है, मैं इस chapter को start करने वाला number system and boolean algebra, ये आपके number में fix करके देने का, बच्चो आपके साथ वादा करता हूँ, लेकिन क्या आप लोग तयार हो, तो share करना चैनल को जादा से जादा, और सभी बच्चो के इ पाइदा हो सक्के चोल, थेंक्यू and best luck for your study.